To my channel ABROCKZZ Teams. तो कैसे हो आप सब? मेरे को काफ़ी डिमांड आ रही थी कि गाइज आप मतलब आप लोग कर रहे थे कि इस मैच के ऊपर वीडियो बनाना सऊदी अरेबियन लीग के ऊपर आभा क्लब वर्सेस अल बातिन के बीच मैच होने वाला है एक घंटे चौंतीस मिनट के बाद। इसकी टीम मैं कोशिश करूंगा कि आपको जल्द से जल्द दूं। तो इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर। और मैं तो नेम आपको नॉर्मली इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको ढूंढने में बाद में प्रॉब्लम ना आए गाइज, जो कि आप देख सकते हैं। और अगर मैं अनदर बात करूं आप लोगों से, तो आपने एक चीज़ नोटिस नहीं की होगी कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं, इसलिए टेंशन मत लेना कि आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन पे जाना, लिंक होगा, बस लिंक पे बटन दबाना एंड ज्वाइन हो जाओगे। और यह है प्रीवियस मैचेस के स्क्रीनशॉट। अभी मैंने मॉर्निंग से टीटन अभी कवर नहीं किया, क्योंकि टीटन में क्या है, मेरे को काफ़ी लोग कहते हैं कि भाई टीटन में तो लॉस ही लॉस है। और मैं इस बात को आपको पहले ही बोल रहा था कि टीटन लीग जो होती है इसमें बैटिंग ऑर्डर अगर ये सही सलामत दे दें तो मैं आपको हर मैच के अंदर क्लीन स्वीप लगा सकता हूँ, लेकिन अगर हमारा एनालाइज वर्क ही नहीं करेगा। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, चलो आगे चल के। अब मान लो कि यार अगर एक प्लेयर है, जैसे कि मैं आपको नॉर्मली एक, एक एग्जाम्पल के तौर पर ले लो कि अगर ये वाला प्लेयर लगातार बीस पच्चीस गोल कर चुका है पूरी सीरीज़ में, मान लो अपना एग्जाम्पल है, और जब आप इसको कैप्टन रखो तो इसको खिलवाएं ही ना, मतलब इसको वो ही ना दे बारी, मतलब जैसे आप मान लो ये क्रिकेट फुटबॉल नहीं क्रिकेट है, तो वही होता है कि वो टी टेन जो लीग है उसमें दिमाग जितना मर्जी लड़ा लो, लेकिन काफ़ी बार हमें लॉस झेलना पड़ता है। इसलिए मैं टी टेन के फेवर में नहीं हूँ, मैं फुटबॉल के फेवर में ज़्यादा हूँ। तो मैं बात करूँ इस मैच की गोलकीपर से, यहाँ से पहला प्लेयर लेने वाला हूँ जिसका मैं Martin Campana. Martin Campana is a more best player, सबसे ज़बरदस्त गोल कीपिंग इसकी मतलब इसके नाम की है। और अगर मैं बात करूँ, आपको बताऊँ, ये जो आप दो गोलकीपर देख रहे होंगे, एक तो आप देख रहे होंगे ए महादी और एक देख रहे होंगे एम कैंपना। एम कैंपना के पास दो अपॉर्चुनिटी है। मान लो अगर A L A Al Batin team clean sheet मारती है तो भी इसको बीस पॉइंट मिलेंगे, और मान लो अगर क्लीन शीट नहीं भी लगती और अगर आभा टीम गोल करने की कोशिश करती है और अगर ये गोल रोक देता है तो भी पॉइंट्स बढ़ने वाले हैं। मतलब दोनों तरफा का यहाँ पे मैच है, यहाँ पे कोई एक टीम नहीं जीतेगी, यहाँ पे दोनों तरफा गोल होंगे। तो मैं बात करूँ डिफेंडर की, यहाँ से लूँगा एस एल खायरी। क्यों एस एल खायरी? इसने पिछले मैच में इस टीम ने आर ए ई के सामने भी क्लीन शीट नहीं मारी, बस इसने नॉर्मली एक सिंगल असिस्ट की थी, जबकि इसकी सिलेक्शन थी अस्सी प्रतिशत। और ये क्या टर्किश सॉरी मैं सऊदी अरेबियन लीग है तो इसमें कुछ भी ऊपर नीचे होगा। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, इसका नाम है रेनेटो चैविस। रेनेटो चैविस पिछले मैच में मैक्सिमम लोगों का वाइस कैप्टन था। मतलब देखो मुझे नहीं पता आपके ओपोनेंट आपको कैसा मिला होगा, लेकिन जितने मेरे ओपोनेंट थे इस लीग में काफ़ी हद तक ये था लोगों का वाइस कैप्टन था। और बट क्लीन शीट तो बड़ी दूर की बात है, उल्टा माइनस ही करवा गया पॉइंट। मतलब रियली यार नाइन पासिस नब्बे मिनट में नौ पासिस कंप्लीट करना क्या है ये, मतलब आप सोचो नाइन पासिस तो प्रीमियर लीग होती ना, नो पास तो वो दो मिनट के अंदर कंप्लीट कर लेते हैं। आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, इसका नाम है नेक्स्ट, ये है गाइस एमिन इटोची। एमिन इटोची को मैं यहाँ से लूंगा क्योंकि एमिन इटोची अगर आभा क्लब को भी मैं हल्के में नहीं ले रहा, क्योंकि तभी मेरे छः प्लेयर्स आभा क्लब में से हैं। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जिसका नाम है सैयद अल हमसल, जो कि ये नॉर्मल प्लेयर है और अगर गोल वगैरह हुआ तो इन्हीं के ऊपर बात आनी है क्योंकि डिफेंडर इनके मोस्टली अच्छे हैं। बात करूं मैं मिडफील्डर की, वाई एल जैबली को लूंगा। Y Al Jabli is the most powerful player, maximum goals का इसका रिकॉर्ड है, but only in Saudi Arabian league. ये नहीं कि आप मेरी बात को किसी बड़े प्लेयर से कंपेयर कर दें, मैं कंपैरिजन नहीं करने आया, मैं बस एक आपको प्लेयर का नॉर्मली आपको रिकॉर्ड बता रहा हूँ। और आभा क्लब की बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर जो कि सात बैगुअर, सात बैगुअर इस ये करता है लेफ्ट हैंड साइड मिडफील्डिंग, और लेफ्ट हैंड साइड मिडफील्डर बहुत कम गोल करते हैं। मतलब देखो मैं आपको बता दूँ काफ़ी अच्छे अच्छे भी मिडफील्डर्स मिलेंगे आपको, बट मेरे को इस लीग से ये सीखने को मिला कि सऊदी अरेबियन लीग भी अनएक्सपेक्टेड है, ये भी टी टेन की तरह ही है। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जो कि है गाइस रियाद। अब रियाद को पिछले मैच में काफ़ी लोगों ने अपनी टीम में लिया था और इसने अच्छा किया, जो हमने सोचा गोल भी किया। तो इस बात से ये पता चलता है इट्स अ मिडल मिडफील्डर, और मिडल मिडफील्डर को गोल करने में बहुत आसानी होती है, जैसे कि पेनल्टी वगैरह आ जाए तो काफ़ी हद तक मिडल मिडफील्डर को पेनल्टी दी जाती है। बात करूँ मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड की, तो यहाँ से लूँगा पहला प्लेयर सी स्टैंडबर्ग। तो सी स्टैंडबर्ग के ऊपर मेरे को आज भरोसा करना पड़ रहा है, मैं मानता हूँ इसने इतना अच्छा नहीं खेला, बट क्या कर सकते हैं। पहली बात तो क्रेडिट इशू भी है, लिटिल मैंने देखा था क्योंकि मैं इसको लेना चाहता था एफ एब्रियो को, बट मैं ले नहीं पाया। तो मैं आगे से बात करूँ एस एल आमरी की। अब एस एल आमरी को भी इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि एक जो मेन प्लेयर होता है बाबा क्लब का, जो एक मेन मेन जो एक प्लेयर है वो है एस एल आमरी। और आगे से बात करूँ वाई एल शामरी की, तो ये जो प्लेयर आप देख रहे हैं इसने पिछले मैच में गोल मारा। अब आप सोच रहे होंगे कि एक गोल से आपने क्यों रख लिया, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, इसने अभी तक एक ही मैच खेला है और ये जो आप प्रीवियस मैचेस देख रहे हैं इसमें था ये सब्स्टिट्यूट, पाँच फेब के मैच में सब्स्टिट्यूट, पिछले मैच में स्टार्टिंग स्टार्टिंग इलेवन में आया और गोल भी कर दिया। इस बात से पता चलता है गोलिंग रेशियो बहुत अच्छा है। और आगे से बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, कैप्टन ने कहा जैबली एंड वाइस कैप्टन आर शारहली। तो मैं मिलता हूँ गाइस अगली वीडियो में, बाय बाय, आपका दिन शुभ।